हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं हूं मनीष भारद्वाज। दोस्तों इस वीडियो में 50 एमसीक्यू करेंगे ऑन द ईव ऑफ चैप्टर का। ये पहला चैप्टर है indianeconomicdevelopment बुक का। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं 50 एमसीक्यू। तो देखिए दोस्तों, ये नाम लिखा हुआ है, सबसे पहले तो नाम लिखा हुआ है चैप्टर का on the eve of independence. ये हमारा चैप्टर है on the eve of independence, पहला चैप्टर है बेटा ये चैप्टर 1। ये चैप्टर 1 है हमारा on the eve of independence. चलिए एग्रीकल्चर रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे सबसे पहले। तो कह रहा है मेन रीजन फॉर स्टैग्नेशन। देखिए स्टैग्नेशन जो वर्ड है इसका मतलब होता है रुकावट या नो ग्रोथ, नो ग्रोथ भी कह सकते हो या कह सकते हो little growth, little growth. Agriculture sector में बहुत ही लो ग्रोथ और लिटिल ग्रोथ का जो रीजन था वो क्या था? तो भाई वो था नंबर 1 है लैंड सेटलमेंट सिस्टम, जिसको बोल सकते हैं जमींदारी सिस्टम, जमींदारी सिस्टम। ठीक है जी, ये इसका आंसर है। आप जानते हो जमींदारी सिस्टम 1793 में इंडिया में लागू किया गया था। तो यही सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे बड़ा मेन रीजन यही है इंडियन इकोनॉमी के अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर को बर्बाद करने का। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है dash was the main source, main source of livelihood. Livelihood word का मतलब होता है कमाई। कमाई का मेन सोर्स क्या था? कॉलोनियल रूल, ये मैं बता रहा हूं आपको बार बार, ये आएगा कॉलोनियल रूल, इसका मतलब होता है आपका British rule, British rule, British rule का मेन सोर्स। जब ब्रिटिश रूल में इंडिया था तो मेन सोर्स क्या था कमाई का? तो भाई एग्रीकल्चर था। 72% लोग एग्रीकल्चर में एंगेज थे, 72% लोग, तो मेन था एग्रीकल्चर। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। Under the British rule, British rule के अंदर कमर्शियलाइजेशन कराया गया एग्रीकल्चर का। तो जाहिर सी बात है कमर्शियलाइजेशन हमने कराया तो हमने शिफ्ट किया एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को। पहले भारत के लोग फूड क्रॉप बनाते थे, फूड क्रॉप बनाते थे, जैसे वीट बना ले, बनाते थे, है ना, गेहूं बनाते थे, राइस बनाते थे, उगाते मतलब बनाते थे मतलब उगाते थे खेतों के अंदर। फिर अंग्रेज आए, अंग्रेज ने भारत को फोर्स किया कि वो कैश क्रॉप उगाएं, कैश क्रॉप उगाएं। उन्होंने फोर्स किया इंडिया को कैश क्रॉप जैसे जूट, कॉटन वगैरह ये हो गया। तो उन्होंने फूड क्रॉप से कैश क्रॉप की तरफ इंडिया को ले गए थे, तो आंसर होगा C, food crop to cash crop. चलिए जी क्वेश्चन नंबर फोर करते हैं। Dash means production of crop for sale, sale in the market, market में सेल करना, यानी कि क्रॉप का प्रोडक्शन करना ताकि उसको मार्केट में सेल कर सकें, तो इसका मतलब होता है कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर को कमर्शियलाइज कर रहे हैं, उसको बेच के आएँगे, पैसा कमाएँगे। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर कर रहे हैं, फाइव कर रहे हैं बेटा। कह रहे हैं the backwardness in agriculture sector, agriculture sector में जो बैकवर्डनेस आई थी इंडिया के इंडिपेंडेंस से प्रायर, प्रायर मतलब पहले, इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले जो बैकवर्डनेस थी एग्रीकल्चर सेक्टर में, उसका मेन रीजन क्या था? मेन रीजन पूछ रहा है बेटा, और जब भी मेन रीजन पूछे एग्रीकल्चर के बारे में तो उसका आंसर होगा जमींदारी सिस्टम। इसी को बोलते हैं लैंड सेटलमेंट सिस्टम या land tenure system, land tenure system इसी को कहा जाता है बेटा। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स कर रहे हैं। कह रहा है under British system of land settlement, British का जो सिस्टम था लैंड सेटलमेंट का, उसके अंदर जमींदारों को एक फिक्स अमाउंट देना पड़ता था स्टेट को। यहां पे बेटा स्टेट का जो मतलब है वो है गवर्नमेंट, यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट। तो वो क्या करते थे कल्टीवेटर्स के साथ? कल्टीवेटर मतलब किसान, जो खेत में अनाज बोता है किसान। तो जमींदार तो बेटा बहुत जालिम किस्म के लोग थे, तो ये एक्सप्लॉइट करते थे। आंसर होगा B, they exploited and forced to pay rent, मतलब लगान। इनको तो बस लगान से मतलब था ना, चाहे प्रोड्यूस हो या ना हो, इनको लगान से मतलब था। तो ये इन्होंने एक्सप्लॉइट किया फार्मर्स का और उनको फोर्स किया लगान देने के लिए। चलिए सेवन पे आ जाते हैं। Dash was responsible for frequent famine. Famine का मतलब होता है अकाल, अकाल यानी कि भुखमरी, समाज में फूड खाने को नहीं है, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं, भुखमरी, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं, खाने को नहीं है। ये क्यों हुआ? ब्रिटिश रूल में बहुत फेमाइन आते थे। एक बड़ा फेमस फेमाइन था बंगाल का, 1943 में आया था, जिसमें 30 लाख लोग मर गए थे। ये एग्जाम में आता है बेटा कई बार। तो इतने फेमाइन क्यों आते थे? क्योंकि अंग्रेजों ने भारत के किसानों को फोर्स किया कि आप कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर करो, उनको कमर्शियल एग्रीकल्चर करवाया। फूड क्रॉप नहीं होगी, कमर्शियल क्रॉप होगी, तो भैया फेमाइन तो आएगा ही, अकाल तो आएगी आएगी। चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है डेमोग्राफिक कंडीशन रिलेटेड एमसीक्यू, तो फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस, क्वेश्चन एट कह रहा है फर्स्ट सेंसस, सेंसस का मतलब था काउंटिंग ऑफ पॉपुलेशन, Counting of population, population की काउंटिंग सबसे पहले अंग्रेजों ने कराई थी 1881 में कराई थी। आंसर होगा इसका डी, 1881। अंग्रेजों ने फर्स्ट ऑफिशियल काउंटिंग करवाई थी। चलिए, कह रहा है which year describe as year of great divide. तो पहले समझते हैं इसको। दरअसल इसका आंसर है 1921। थोड़ा समझा देता हूं आपको कि ये है क्या। 1921 से पहले भारत की पॉपुलेशन, पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं, कभी बढ़ रही थी कभी घट रही थी, बढ़ रही थी घट रही थी, बढ़ रही थी घट रही थी, ऐसे मामला चल रहा था। लेकिन 1921 के बाद लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है, लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है, ठीक है। तो इसलिए आंसर होगा 1921। अच्छा एक चीज और बता दूं कि चलो वो बाद में नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में कर लेंगे। तो 1921 इसका आंसर है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 10, कह रहा है identify the statement which is true. जो ट्रू है वो बताना है बेटा, ट्रू बताना है, जो सही है वो बताना है। डेमोग्राफिक कंडीशन के बारे में, मतलब जनता के हालात, जनता के हालात, कंडीशन मतलब हालात, ठीक है, जो ट्रू है वो बताना है। तो हाई बर्थ रेट, तो बेटा वो थी 48 पर थाउजेंड। लो डेथ रेट वो थी 40 पर thousand. Low infant mortality rate पहले देखते क्या थी, 218 पर थाउजेंड थी ये। और हाई लिटरेसी रेट ये थी 16%। तो बेटा कैसे कह रहा है देखो जरा, ये तो बिल्कुल गलत ही कह रहा है ना। तो लिटरेसी रेट हाई नहीं थी, ये तो बहुत लो थी, तो ये आंसर गलत है। ये बहुत हाई है जबकि ये कह रहा है लो, तो ये भी गलत है। ये भी बहुत हाई है जबकि ये कह रहा है लो, ये लो कह रहा है, ये बिल्कुल गलत है। आंसर होगा A, high birth rate, birth rate काफी हाई थी 48, ये बात बिल्कुल सही है, तो आंसर होगा ए। चलिए बेटा आगे चलते हैं। अब हम लोग कर रहे हैं question 11, on the eve of independence, eve के समय इंडिया की जो डेमोग्राफिक कंडीशन थी उसकी विशेषता बतानी है बेटा आपको, उसकी विशेषता बतानी है, ठीक है। तो देखो पहला, पहले वाले पॉइंट को देखते हैं, उसी से सारा पॉइंट हम निकाल लेंगे। काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन है बेटा ये। तो कह रहा है लो लिटरेसी रेट, तो low level of literacy, literacy कितनी थी हमारी 16%, तो भाई ये बात तो सही कह रहा है। लो मॉर्टल, मॉर्टेलिटी रेट यानी कि इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट की बात कर रहा है, 218 थी पर थाउजेंड, है ना। तो ये लो कैसे कह रहे हैं, तो बहुत हाई थी, ये बात गलत साबित हो गई है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत हाई कह रहा है, जबकि लाइफ एक्सपेक्टेंसी चौ-, 44 साल थी।
तो ये बात भी गलत हो गई, तो दो गलत हो गए, एक सही, तो अल्टीमेटली गलत ऑप्शन हो गया ये, ठीक है, तो दैट इज रॉन्ग। फिर क्या है हाई लिटरेसी रेट, ये बिल्कुल ही गलत कह रहा है, हाई लिटरेसी रेट तो लो थी बहुत ज्यादा, 16% ही थी। हाई मॉर्टेलिटी ये बात सही कह रहा है, लो ये भी सही कह रहा है, 44 थी लाइफ एक्सपेक्टेंसी, तो एक बात गलत होगी तो पूरा गलत हो गया ये। फिर क्या low low level of literacy, ये बात सही कह रहा है, लो लेवल लिटरेसी केवल 16% थी लिटरेसी रेट भारत की। हाई मॉर्टेलिटी ये भी सही कह रहा है, 218 पर थाउजेंड। हाई लाइफ एक्सपेक्टेंसी गलत कह रहा है क्योंकि ये सिर्फ 44 इयर्स थी, तो पूरा गलत हो गया। अब कह रहा है लो लेवल ऑफ लिटरेसी, ये बात सही है, 16% थी। हाई मॉर्टेलिटी ये बात बिल्कुल सही है, 218 थी। और लो लाइफ एक्सपेक्टेंसी ये बात भी बिल्कुल सही है, 44 साल थी। तो तीनों बातें सही है, डी ऑप्शन होगा इसका आंसर। ठीक है जी, आगे चलते बेटा। कह रहे फ्रॉम 1881, 1881 के बाद से सेंसस जो थी वो इंडिया में कैरीड आउट की जा रही है एवरी 10 इयर्स, हर 10 साल में की जा रही है, है ना। आप जानते हैं लास्ट कब हुई थी बेटा? लास्ट जो सेंसस थी वो कब हुई थी? 2011 में हुई थी। और जो रिसेंट में होने वाली थी वो 2021 में होने वाली थी, लेकिन ड्यू टू कोरोना, कोविड 19 की वजह से उसको पोस्टपोन कर दिया गया। ठीक है, तो इसका 10 आंसर होगा, 10 साल में हो रही है। चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है इंडिया एंटर्ड, कौन सी स्टेज में इंडिया पहुँच गया था? डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, ट्रांजिशन मतलब होता है बदलाव, बदलाव यानी कि चेंज, बदलाव यानी कि चेंज। तो देखिए हमने बनाते हैं जरा 1921, 1921 बनाया हमने। 1921 से पहले पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है, घट रही है, बढ़ रही है, घट रही है, ऐसा मामला चल रहा है। 1921 के बाद से लगातार बढ़ी रही है पॉपुलेशन। तो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की पहली स्टेज है 1921 से पहले और सेकंड स्टेज है बाद में। इसने पूछा है आफ्टर, आफ्टर का मतलब सेकंड स्टेज है, तो आंसर होगा बी। चलिए जी आगे चलते हैं अब हम लोग। 14 कह रहे हैं India experience dash death rate before 1921। Death rate बेटा क्या थी? काफी हाई थी डेथ रेट, काफी लोग मरते थे 1921 से पहले, तभी तो हमारी पॉपुलेशन थी 1921 से पहले काफी फ्लक्चुएट होती थी क्योंकि लोग मरते भी थे पैदा भी होते थे, तो हाई थी। इसके बाद यहां लो हो गई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 करते हैं। Which of the following statement is not true. देखिए लिखा है नॉट ट्रू, क्या सही नहीं है, जो गलत है वो सही होगा। गलत बात बतानी, कौन सी बात गलत है, गलत चीजों को पॉइंट आउट करना है, ठीक है। तो कह रहे हैं infant mortality rate was very high, तो 218 पर थाउजेंड थी, बात तो बिल्कुल सही है। इंडिया सेकंड स्टेज में पहुंच गया था डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की, बात बिल्कुल सही है बेटा, है ना। Life expectancy was too high, ये बात गलत है बेटा, क्योंकि 44 इयर्स ही थी। फीमेल की लिटरेसी रेट जो थी वो 7%, ये बात बिल्कुल सही है। टोटल थी आपकी 16% और फीमेल की थी 7%। तो जो बात गलत है वो बतानी सही है, तो गलत है ये 44 इयर्स वाली, टू हाई, जबकि ये लो दिखा रहा है, काफी लो है, तो आंसर होगा सी। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 16 करते हैं। कह रहा है which of the following statement is correctly describe, कह रहा है करेक्ट क्या है, जो सही है वो बताना है, करेक्टली डिस्क्राइब। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन में ट्रांजिशन वर्ड का मतलब होता है चेंज, तो इसका जो आंसर है देखिए चेंज मतलब चेंज कहां हो रहा है, हाई डेथ रेट और बर्थ रेट, बर्थ रेट और डेथ रेट से चेंज हो रहा है लो डेथ रेट और लो बर्थ रेट, मतलब बर्थ और लो पे। तो देखो यहां पे चेंज हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है, क्या हो रहा है, शिफ्ट। तो शिफ्ट ही तो चेंज होगा, शिफ्ट हो रहा है, चेंज का मतलब शिफ्ट हो रहा है मामला high birth rate death rate से low birth rate death rate की तरफ। चलिए बेटा आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका वो है फॉरेन ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन, फॉरेन ट्रेड से related question. More than half of India foreign trade was restricted to Britain. 50% से ज्यादा फॉरेन ट्रेड हमें करना पड़ता था ब्रिटेन को, ऐसा ब्रिटेन वालों ने, ब्रिटिश, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लॉ बना दिया था, ठीक है। तो ये हमारा आ गया ब्रिटेन। चलिए कह रहे हैं opening of Suez Canal direct route served as a direct route for ship operating between India and Britain. बिल्कुल सही बात है भाई, इसलिए तो सुएज कैनाल बनाई गई थी। कब बनाई गई थी? 1869 में बनाई गई थी, इजिप्ट के रास्ते बनाई गई थी, जो इंडिया से कच्चा माल ले जाएंगे, सीधा का सीधा ब्रिटेन पहुंच जाएगा, घूम के नहीं जाना पड़ेगा। चलिए हो गया जी इसका answer. On the eve of independence India was exporter. India क्या एक्सपोर्ट करता था भैया? रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करता था। इंडिया रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करता था, और रॉ मटेरियल का एक और नाम क्या है? Primary good. तो इंडिया प्राइमरी गुड को एक्सपोर्ट करता था on the eve of independence के टाइम। चलिए बेटा आगे चलते हैं। कह रहे हैं identify the false statement. False statement जो गलत है वो बताना है।
गलत स्टेटमेंट बतानी है, क्या गलत है फॉरेन ट्रेड के कॉन्टेक्स्ट में, क्या गलत है? तो इंडिया एक्सपोर्ट करता था रॉ मटेरियल, बात बिल्कुल सही है। सरप्लस होता था इंडिया को फॉरेन ट्रेड में, ये बात बिल्कुल सही है। ये तो, ये तो सरप्राइजिंग बात है लेकिन सही है। सरप्लस का मतलब ये हो गया कि इंडिया का एक्सपोर्ट ज्यादा था, एक्सपोर्ट इंडिया का ज्यादा था और इंपोर्ट इंडिया का कम था, तो सरप्लस, ये बात बिल्कुल सही है। इंपोर्टर ऑफ फिनिश गुड्स, ये बात बिल्कुल सही है भाई, इंपोर्ट भी करता था इंडिया फिनिश गुड्स को, ब्रिटेन से इंपोर्ट करता था। पर्ल्स और जैम इंपोर्ट करते थे, ये बात गलत है। तो इसका आंसर होगा, जो गलत है वो बताना है, आंसर होगा डी। चलिए आगे चलते हैं। एक यानी कि कह रहा है एटीन्थ सॉरी ट्वेंटी सेंचुरी के ब्रिटिश रूल में इंडिया को एक्सपोर्ट सरप्लस था, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि एक्सपोर्ट ज्यादा था और इंपोर्ट कम था, ये बात बिल्कुल सही है। अब इसको कहां पे उन्होंने यूज किया, ब्रिटिश वालों ने कहां यूज किया? तो बेटा बर्बाद कर दिया इसको, भारत के सरप्लस को। सरप्लस मतलब प्रॉफिट, सरप्लस का मतलब प्रॉफिट। तो जो भारत को प्रॉफिट होता था, सरप्लस होता था, उसको ब्रिटिश वालों ने बर्बाद कर दिया। कहां बर्बाद किया? To meet official and war expenses पे बर्बाद कर दिया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है, क्वेश्चन नंबर 22 इसी से रिलेटेड है कि एक्सपोर्ट सरप्लस को ब्रिटिश वालों ने बर्बाद कर दिया था, मतलब कहां यूज किया था, एक ही बात है, कहां यूज किया मतलब कहां बर्बाद किया, तो तीनों ही सही आंसर है इसके। ऑफिस सेटअप भी लगाए उन्होंने, उन्होंने वॉर पे पैसा खर्च कर दिया, उन्होंने इनविजिबल आइटम इंपोर्ट किए। इनविजिबल आइटम का मतलब सर्विसेज इंपोर्ट की, सर्विसेज का मतलब उन्होंने विदेशों से लोग बुलाए, विदेशों से लोग बुलाए ताकि वो सर्विस दे सके इंडिया में ब्रिटेन के लिए, तो इन्होंने सर्विसेज इंपोर्ट किए, ये बात बिल्कुल सही है। तीनों बातें सही है, तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज, इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन 23 कर रहे हैं, which of the following is not true. देखिए नॉट ट्रू लिखा है, जो फॉल्स है वो बताना है, फॉल्स जो गलत है वो बताना है। अच्छा ये यहां पे गलती से छप गया है, छप गया मतलब गलती से प्रिंट हो गया, ये foreign E I G N, foreign trade से रिलेटेड बात हो रही है यहां पे। फॉरेन ट्रेड के कॉन्टेक्स्ट में क्या बात गलत है? तो पहली बात गलत है बेटा इसके अंदर, India suffered from large trade deficit, ये बात बिल्कुल गलत है। ट्रेड डेफिसिट नहीं, हमें सरप्लस होता था, प्रॉफिट होता था, प्रॉफिट, सरप्लस मतलब प्रॉफिट, ये बात गलत है, तो आंसर मिल ही गया हमें ए। ये बात भी गलत, ये बात सही है कि हमें रिस्ट्रिक्शंस में रह के काम करना पड़ता था, ब्रिटेन का हमारे ऊपर अधिकार था तो हमें रिस्ट्रिक्शन में काम करना पड़ता था। ब्रिटेन वालों की मोनोपोली थी भारत के फॉरेन ट्रेड के ऊपर, ये बात भी बिल्कुल सही है। और हम प्राइमरी गुड को एक्सपोर्ट करते थे, प्राइमरी गुड मतलब रॉ मटेरियल, जैसे सिल्क हो गया, जूट हो गया, कॉटन हो गया, इनको हम एक्सपोर्ट करते थे और फिनिश्ड गुड्स को हम कंज्यूमर गुड्स, फिनिश्ड गुड्स एक ही बात है हमें, ये तो ये बात भी सही है। तो जो गलत है वो बताना है, तो गलत क्या है आपका, पहला पॉइंट गलत है, तो जो गलत है बताना है, इसका मतलब यही आपका सही आंसर है। चलिए आगे चलते हैं, इंडस्ट्री रिलेटेड एमसीक्यू। तो एमसीक्यू के बारे में बताना है इंडस्ट्री से रिलेटेड। कह रहा है which industry received a major setback, मतलब झटका, झटका कॉलोनियल गवर्नमेंट यानी कि ब्रिटिश रूल। ब्रिटिश रूल में कौन सी इंडस्ट्री को झटका लगा था? तो भाई हैंडीक्राफ्ट को लगा था। पढ़ा होगा आपने डिके ऑफ हैंडीक्राफ्ट, डिके कई लोग डिक्लाइन भी बोलते हैं इसको, डिक्लाइन ऑफ हैंडीक्राफ्ट, ये इसका आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है India's jute industry suffered heavily due to dash after partition. Partition के बाद हमें क्या नहीं मिला और हमारी जूट इंडस्ट्री को बहुत सफर करना पड़ा। तो भाई इसमें हमें रॉ मटेरियल नहीं मिला, lack of raw material, lack of raw material. तो इसका आंसर होगा ए, क्योंकि हमारा जो रॉ मटेरियल था वो पाकिस्तान में चला गया था। तो पार्टीशन का मतलब इंडिया और पाकिस्तान बन गए थे, इंडिया एंड पाकिस्तान। तो हमारा जो बंगाल का जो एरिया था, बंगाल, जहां पर जूट बहुत ज्यादा होती थी, वो पूरा जो एरिया था हमारा वो पाकिस्तान में चला गया था, इसीलिए हमें रॉ मटेरियल नहीं मिल पाता था। ठीक है, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। क्या है, डिक्लाइन ऑफ हैंडीक्राफ्ट की वजह से क्या हुआ? भाई हैंडीक्राफ्ट बर्बाद हो गया, डिक्लाइन मतलब बर्बाद हो गया या कम हो गया, कुछ भी कह सकते हो, कम या बर्बाद। तो हैंडीक्राफ्ट के बर्बाद होने से अनएम्प्लॉयमेंट भी फैल गई थी, हमें फिनिश गुड्स को इंपोर्ट करना पड़ता था। दोनों आंसर इसके सही हैं। फिनिश गुड्स भी क्लोथ को इंपोर्ट तो करेंगे ना, बिना क्लोथ के कैसे रहेंगे? तो दोनों चीजें बात सही है, तो इसका आंसर होगा बोथ ए एंड बी। तो 26 भी हमारा हो गया। 27 करते हैं, which industry adversely affected due to partition? Bharat Pakistan, India एंड पाकिस्तान जब बने थे तो कौन सी इंडस्ट्री थी उसको बहुत दुख झेलना पड़ा, मतलब बहुत ज्यादा दिक्कत जिसको हुई, एडवर्सली अफेक्टेड वो थी जूट इंडस्ट्री, क्योंकि जूट इंडस्ट्री हमारी बंगाल, अभी मैंने करा है, बंगाल में थी और बंगाल कट के पाकिस्तान में चला गया था। चलिए आगे चलते हैं। 28, which of the following statement is false. देखिए बेटा फॉल्स बताना है आपको, जो गलत है वो बताना है, गलत चीज बतानी है। इंडस्ट्रियल सेक्टर के रेफरेंस में जो गलत है वो बताना है आपको। तो कह रहा है there was decline in handicraft in, decline in handicraft industry, तो ये बात बिल्कुल सही है बेटा, यहां मिटा देते हैं इसको। तो ये बात बिल्कुल सही है कि डिक्लाइन था, हैंडीक्राफ्ट को बर्बाद किया उन्होंने। ब्रिटिश गवर्नमेंट प्रमोटेड, भाई ये कैसे कह रहा है प्रमोटेड कैपिटल गुड इंडस्ट्री, भाई ये तो बिल्कुल गलत कह रहा है, ये वो गलत कह रहा है क्योंकि उन्होंने कभी प्रमोट नहीं किया। अंग्रेजों ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भारत के अंदर कैपिटल गुड इंडस्ट्री को प्रमोट नहीं किया। India exporter of primary good, ये बात बिल्कुल सही है। जीडीपी में कंट्रीब्यूशन इंडस्ट्री का बहुत लो था, ये बात भी सही है। तो जो गलत है वो बताना है, तो गलत क्या है इसके अंदर बी पॉइंट, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए 29 करते हैं हम लोग। कह रहा है the main reason, main reason for decline of handicraft industry was, ठीक है जी, मेन रीजन क्या था? तो देखिए सारे पॉइंट एक जैसे लग रहे हैं लेकिन बहुत ध्यान से करना है, ठीक है। तो देखिए यहां पे लिखा है टैरिफ, टैरिफ का मतलब टैक्स होता है बेटा, तो बहुत ज्यादा टैक्स लगाया उन्होंने export of raw material from India, ये बात बिल्कुल गलत है बेटा, वो तो टैक्स फ्री था एक्सपोर्ट तो, कि जितना मर्जी इंडिया से एक्सपोर्ट करो रॉ मटेरियल, क्योंकि ब्रिटेन को फायदा था, रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट होगा इंडिया से तो ब्रिटेन की इंडस्ट्री में काम आएगा, तो इंडिया को फायदा, उसको ब्रिटेन को फायदा था, तो इसलिए उन्होंने टैक्स फ्री रखा। ड्यूटी का मतलब भी बेटा टैक्स होता है, तो हैवी टैक्स लगाया इंडिया के हैंडीक्राफ्ट पर, यह बात बिल्कुल सही है बेटा, इंडिया के हैंडीक्राफ्ट पे बहुत ज्यादा टैक्स लगाया ताकि हैंडीक्राफ्ट बर्बाद हो सके, तो बात सही है। हैवी टैरिफ मतलब टैक्स, टैरिफ का मतलब टैक्स हो गया। On import of finish goods from Britain, ये बात बिल्कुल गलत है बेटा, ये भी टैक्स फ्री था, जितना मर्जी ब्रिटेन से इंपोर्ट करो फिनिश गुड्स, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, तो ये भी टैक्स फ्री था। तो इसका आंसर होगा बी, बी इसका आंसर है, heavy duty on Indian handicraft products. चलिए बेटा आगे चलते हैं, क्वेश्चन 30 कर रहे हैं बेटा। कह रहा है during the second half of nineteen century cotton textile mills mainly dominated by Indians, Indian entrepreneurs were located mainly in, भैया महाराष्ट्र इसका आंसर है। महाराष्ट्र में कॉटन इंडस्ट्री थी जो इंडियंस लोग डोमिनेट करते थे, और बंगाल में जूट इंडस्ट्री थी जो फॉरेनर्स, जो फॉरेनर्स थे वो डोमिनेट करते थे। ठीक है भाई, इंडियंस के बारे में पूछा है, कॉटन के बारे में पूछा है, तो महाराष्ट्र इसका आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, काम धंधा। ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर का मतलब काम धंधा या काम धाम भी कह सकते हैं, काम धंधा। तो भाई काम धंधे की बात करें तो कह रहा है कि ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, तो पहला इसका आंसर है distribution of working force among different occupation, यानी कि भारत के जो कामगार लोग हैं, जो काम करने वाले लोग हैं, वो कौन से ऑक्यूपेशन में काम करते हैं। क्या वो प्राइमरी सेक्टर में काम करते हैं या वो सेकेंडरी सेक्टर में काम करते हैं या वो टर्शरी यानी कि सर्विस सेक्टर, टर्शरी लिख देते हैं, टर्शरी सेक्टर में काम करते हैं। इसी को बताना ही तो होता है हमारा ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर। चलिए आगे चलते हैं। कह रहे हैं dash sector played a predominant role, predominant role occupational structure में किसका था ब्रिटिश काल के दौरान? तो भाई एग्रीकल्चर का था, 72% लोग एग्रीकल्चर में थे, 10% लोग आपके मैन्युफैक्चरिंग में थे, 18% लोग आपके सर्विसेज में थे। तो आंसर होगा एग्रीकल्चर। मेन रोल किसका था? मेन रोल था आपका एग्रीकल्चर का। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 करते हैं। कह रहा है from the following identify the incorrect, यानी कि गलत चीज बतानी है, जो गलत है उसको बताना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट को सही बताना है, मतलब इनकरेक्ट है उसको चूज करना है। इंडिया के ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर के बारे में बताना है। तो कह रहा है agriculture sector accounted for largest share of workforce, भाई 72% था, सही कह रहा है, ये बात तो सही है। Industrial and service sector grew at faster rate than agriculture, भाई ये कैसे हो सकता है, ये गलत है बेटा, ये तो बिल्कुल गलत है। Agriculture sector was marked as disguise unemployment, ये बात बिल्कुल सही है। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है छिपी हुई बेरोजगारी। जब किसी एक काम को जरूरत से ज्यादा लोग करते हैं तो उसे डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। ये एग्रीकल्चर सेक्टर में थी, क्योंकि ये एक खेत है, इस खेत में अगर दो लोगों की जरूरत है और इसके अंदर अगर पाँच लोग काम कर रहे हैं तो तीन लोग जो है वो एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं जिनकी आवश्यकता नहीं है, इसे बोलते हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। और इंडिया में परिवार के परिवार एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते थे, ठीक है। और हमारी अनबैलेंस ग्रोथ थी, Unbalance growth, unequal distribution of workforce, बात बिल्कुल सही है, क्योंकि 72% एग्रीकल्चर में थी, 10% आपकी मैन्युफैक्चरिंग में थी, 18% आपकी सर्विसेज में थी, तो काफी अनबैलेंस है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। तो जो गलत है उसको बताना है, गलत कौन सा है भाई, तो इसका आंसर है बी, बी इसका आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। मिसलेनियस रिलेटेड क्वेश्चंस, इसमें अदर क्वेश्चंस हैं, अदर इसमें क्वेश्चंस हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है ब्रिटिश इंट्रोड्यूस रेलवे, रेलवे का इंट्रोडक्शन कब हुआ था इंडिया में? ब्रिटिशर्स ने किया था 1850 में, 1850 में हुआ था ये, ठीक है। फर्स्ट ट्रेन कब चलाई गई थी? 1853 में। कहां चलाई गई थी? बिटवीन बॉम्बे टू थाने चलाई गई थी फर्स्ट ट्रेन। ये 34 किलोमीटर तक का एरिया था, फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन थी। 16 अप्रैल को चलाई गई थी, 16 अप्रैल 1853 को। चलिए बेटा आगे चलते हैं। 36 आगे हमारा, dash was the most important infrastructure, सबसे इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलप हुआ था वो था भाई रेलवे, मोस्ट इंपॉर्टेंट रेलवे। हालांकि ये भी किया उन्होंने, ये भी किया, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट तो रेलवे है, ठीक है, अंग्रेजों ने किया था ये। फिर कह रहा है द फाउंडेशन, मतलब नींव, नींव ब्रिटिशर्स, ब्रिटिश एम्पायर की इंडिया में पड़ी थी बैटल ऑफ प्लासी की वजह से। Battle of Plassey, Plassey is a place in Bengal, एक प्लेस है बंगाल में जहां पे युद्ध हुआ था बैटल ऑफ प्लासी का। तो भाई वो कब हुआ था? वो 1757, पहला इसका आंसर होगा। अब कह रहा है out of the following statement which is correct, जो सही है वो बताना है, सही बताना है, ठीक है। तो स्वेज कैनाल ओपन, पहला ऑप्शन है Suez canal was open in 1769, गलत है बेटा ये, ये 1869 इसमें थी ये। फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस, ये बिल्कुल सही है जी, 1881 में हुई थी। TISCO, Tata iron and steel company, ये 1907 में बनी थी, ये बात बिल्कुल गलत है। और बैटल ऑफ प्लासी भी गलत है, अभी के किया है हमने ये थोड़ी देर पहले ही, 1757 इसका सही आंसर है। तो जो सही है इसके अंदर वो दिया हुआ है 1881 में फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस, तो आंसर होगा बी, 38 का आंसर होगा बी। चलिए कह रहा है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर अरेंज, 39 क्वेश्चन कह रहा है arrange the following events in chronological order. इसका मतलब होता है पहले आया उसको लिखना है, उसके बाद लिखना है बाद वाले को।
पहले पहला, बाद बाद में। इसको छोटे से बड़ा भी कह सकते हैं, छोटा पहले लिखना है और बड़ा बाद में लिखना है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट जो लिंकिंग बॉम्बे थाने का जो फर्स्ट रेलवे ब्रिज था वो एनसीईआरटी की बुक में दिया हुआ है 1854, ठीक है। ये एनसीईआरटी से देख के बता रहा हूं आपको। ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड 1921 को बोलते हैं। बैटल ऑफ प्लासी अभी किया है 1757। फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस 1881। तो सबसे पहले तो यही हुआ 1881, नहीं जी 1757 हुआ, तो इसका होगा 3, पहले 3 हुआ, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ 1881, 4, नहीं नहीं बेटा 1850, क्या हो गया मुझे, 1854 हुआ उसके बाद, तो 1, उसके बाद हुआ आपका ये 1881 फोर्थ, और उसके बाद हुआ 1921 ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड। तो 3142 इसका आंसर होगा, ये होगा ऑप्शन डी 3142। चलिए आगे चलते हैं हम लोग 40 पे देखिए जरा ध्यान से, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, हर बुक में ये क्वेश्चन दिया हुआ है। कह रहा है कॉलोनियल गवर्नमेंट यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कोई सिंसियर अटेम्प्ट नहीं किया इंडिया की नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम को नापने का। फिर भी जो स्टडीज हुई हैं उनके हिसाब से नेशनल इनकम की ग्रोथ रेट क्या थी और पर कैपिटा इनकम की ग्रोथ रेट क्या थी वो बतानी है। तो बेटा इसको इसमें आपको पहले फैक्ट पता होना चाहिए। इसमें एक सिंपल सा फैक्ट है, वो ये कि जो नेशनल इनकम थी उसकी ग्रोथ रेट जो थी नेशनल इनकम की वो थी लेस देन 2%, लेस देन 2%। और जो पर कैपिटा इनकम की थी, पर कैपिटा इनकम की वो थी अराउंड 0.5% की ग्रोथ रेट। तो देख लीजिए कहां लिखा हुआ है ये, तो क्लोज टू 5%। अच्छा पहले वाला जो है वो नेशनल इनकम का है क्लोज टू 5%, जबकि यहां 2 लिखा हुआ है, तो ये तो ऑप्शन ही गलत हो गया। लेस देन 3%, जबकि यहां लेस देन 2% लिखा है, तो ये भी गलत हो गया। क्लोज टू हाफ परसेंट, नहीं बेटा तो 2% लिखा है, ये भी गलत हो गया। लेस देन 2% ये बिल्कुल ठीक है, लेस देन 2% ये सही है। अब अगला वाला भी चेक करना पड़ेगा, क्लोज टू हाफ परसेंट, तो ये हाफ परसेंट बिल्कुल ठीक है, हाफ परसेंट, तो इसका आंसर होगा डी, डी इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए कह रहे हैं arrange the following event into chronological, फिर से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर की बात कर रहा है, यानी कि जो पहले हुआ है उसको पहले लिखना है और जो बाद वाले को बाद में लिखना है। ठीक है, तो ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड 1921, टिस्को की स्थापना Tata iron and steel company बोलते हैं इसको, 1907, introduction of railway in India 1850, Suez canal 1869 में बनी थी, तो सबसे पहले 1850 हुआ, तो थर्ड पहले आया, उसके बाद 1869 फोर हुआ, उसके बाद 1907 1907 यानी कि 2 हुआ, उसके बाद 1921 यानी कि 1, तो 3421 इसका आंसर है, डी आंसर होगा 3421। चलिए बेटा 41 क्वेश्चन भी हो गया हमारा। अब है 42, इन स्टेटमेंट्स को बताना है पहले, तो पहले देखो करते हैं सही है गलत है, इसको देखते हैं। हाई बर्थ रेट थी, हाई डेथ रेट थी इंडिया के अंदर, ये बात सही है। 48 तो बर्थ रेट थी और 40 डेथ रेट थी, सही बात है बिल्कुल। इंडिया में प्रीडोमिनेंट मतलब बहुत मेन रोल था एग्रीकल्चर इकोनॉमी थी इंडिया की, ये बात सही है क्योंकि 72% लोग एग्रीकल्चर में एंगेज थे। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट काफी लो थी, लो कह रहा है, ये बात गलत है, बल्कि बहुत हाई थी, 218 पर थाउजेंड, ये काफी हाई है। और India became exporter of finish goods, India finish goods को एक्सपोर्ट करता था और इंपोर्ट करता था प्राइमरी गुड यानी कि रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल। तो ये बात तो बिल्कुल क्या है, इंपोर्ट, ये गलत है बेटा, इंपोर्ट हमने कभी finish goods, export finish goods नहीं किए, ये उल्टा लिख दिया इन्होंने, है ना। Import finish good, finish goods तो इंडिया में बनते थे, तो इंपोर्ट हम कैसे करेंगे, ये बात बिल्कुल गलत है। अब आपको बताना है नॉट वाली बात बतानी, जो गलत है वो बताना है। इंडियन इकोनॉमी के बारे में जो गलत है वो बताना है। तो गलत क्या है बताओ जरा, गलत है 3 और 4, तो आंसर होगा डी, 3 और 4 इसका आंसर होगा। कह रहे हैं on the eve of independence Indian economy was, तो स्टैग्नेंट इकोनॉमी भी थी, बैकवर्ड भी थी, डिप्लीटेड इकोनॉमी भी थी, तो ऑल ऑफ दिस इसका आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। 44 कह रहा है from the set of information given in column A and column B choose the correct pair. बेटा करेक्ट पेयर बताना है आपको, ठीक है, करेक्ट वाला बताना है। तो first railway bridge linking Bombay to Thane, इसके साथ पेयर कौन सा है, 1843 गलत है, ये 1854 होना चाहिए इसका आंसर, तो ये ऑप्शन गलत, ये पेयर गलत है। फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस 1881 ये सही ऑप्शन है। बैटल ऑफ प्लासी का पेयर देखो जरा, गलत है, 1757 होना चाहिए इसका आंसर, ये भी गलत है। ओपनिंग ऑफ सुएज कैनाल भी गलत है, ये 1869 होना चाहिए इसका, तो ये भी गलत। जो सही है वो उसको टिक करना है। सही क्या है? B option, first official census, यानी कि बी ऑप्शन सही है इसका, तो आंसर हो जाएगा इसका बी। ठीक है भाई, चलिए 45 करते हैं बेटा, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। 45 कह रहा है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। करेक्ट का मतलब जो सही है उसको बताना है, सही को बताना है। तो कह रहा है ब्रिटिश कॉलोनियल रूल में इंडिया नेट इंपोर्टर था रॉ मटेरियल का, ये बात बिल्कुल गलत है बेटा, इंपोर्टर नहीं था, एक्सपोर्टर था। रॉ मटेरियल को हम एक्सपोर्ट करते थे। रॉ मटेरियल बेटा अभी बताया आपको, मैंने बताया सिल्क जूट वगैरह, सिल्क हो गया है ना, जूट हो गया, कॉटन हो गया, तो इनको हम एक्सपोर्ट करते थे। क्या करते थे? एक्सपोर्ट। और इन्होंने लिखा है इंपोर्ट, तो गलत है। रियल मोटिव जो था ब्रिटिशर्स का, वो डेवलप, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के पीछे रियल मोटिव ब्रिटिशर्स का जो था वो इंडिया के लोगों को सर्व करना था। क्या क्या वो इंडिया के लोगों को सर्व करने आए थे क्या? नहीं, ये बात भी गलत है। इंडिया को सर्व करने नहीं आए थे वो। India generated large export surplus during the British rule, ये बात बिल्कुल सही है बेटा। एक्सपोर्ट सरप्लस हमें होता था क्योंकि हमारा एक्सपोर्ट ज्यादा था और इंपोर्ट हमारा कम था। ठीक है, चलिए डी कह रहा है Indian handicraft industry enjoyed world wide reputation under British rule. ये बिल्कुल गलत है भाई, उन्होंने तो हैंडीक्राफ्ट को डिके किया था, बर्बाद किया था उन्होंने हैंडीक्राफ्ट को, तो ये बात गलत है। जो सही है वो बताना है, तो सही है option C, India generated large export surplus. चलिए आगे चलते हैं बेटा। कह रहा है during colonial period estimate of dash on national income and per capita income were consider very significant. भाई वो तो सबसे अच्छा निकाला था, सबसे अच्छी नेशनल इनकम और पर कैपिटा इनकम निकाली थी राव साहब ने, राव साहब ने निकाली थी, तो वी के आर वी राव इसका आंसर है। चलिए, who is considered the father of national income? National income का फादर कहा जाता है दादा भाई नौरोजी को, क्यों नौरोजी, क्योंकि फर्स्ट टाइम इन्होंने ही किया था।
फर्स्ट टाइम इन्होंने नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया था। तो जो पहली बार करेगा उसी के सिर पे सेहरा बंधेगा। तो ये father of national income Dada Bhai Naoroji है। चलिए आगे चलते हैं। कह रहा है farming in which crops are produced to provide basic need of family, तो इसे सबसिस्टेंस फार्मिंग बोलते हैं बेटा, क्योंकि production for self consumption, production for self consumption, खुद के लिए प्रोड्यूस करना, खुद की फैमिली के लिए प्रोड्यूस करना, उसे ही बोलते हैं सेल्फ कंजप्शन। तो सबसिस्टेंस फार्मिंग होता है ये। चलिए बेटा आगे चलते हैं। कह रहा है who is considered the father of Indian railway, यानी कि इंडिया में इंडियन रेलवे लाने के पीछे किस व्यक्ति का महत्वपूर्ण रोल था? जाहिर सी बात है अंग्रेज का रहा होगा, क्योंकि अंग्रेज ही लेके आए थे। तो लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी को बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन रेलवे। और बेटा आखिरी क्वेश्चन शायद आपको ना दिख रहा हो या कम दिख रहा हो कि ब्रिटेन के अराइवल से पहले इंडियन इकोनॉमी कैसी थी? तो इंडियन इकोनॉमी काफी अच्छी थी। सोने की चिड़िया बोलते थे ना भारत को, काफी अच्छी इकोनॉमी थी, काफी समृद्ध बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? समृद्ध, यानी कि प्रॉस्पेरियस, प्रॉस्पेरियस इकोनॉमी थी। तो इसका आंसर होगा सी, प्रॉस्पेरियस इकोनॉमी। बैकवर्ड भी नहीं थी, स्टैग्नेंट तो अंग्रेजों के आने के बाद हुई है, बैकवर्ड उनके आने के बाद हुई है, एम्प्यूटेड उनके आने के बाद हुई है। तो आंसर होगा सी, इसका सी ऑप्शन है, प्रॉस्पेरियस इकोनॉमी। ठीक है भाई, तो दोस्तों यहां पे ये 50 क्वेश्चन मैंने करा दिए आपको एमसीक्यू के, इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा। दोस्तों अगर यहां तक आपने वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, और अगर आपके किसी दोस्त को या रिश्तेदार को ये वीडियो काम आ सकती है तो उसको शेयर भी जरूर कर देना। किसी और वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्ते।